हेलो फ्रेंड्स, सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो के माध्यम से हमसे नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, अपना छोटा भाई बड़ा भाई समझ के, क्योंकि यहाँ पर मैं वही वीडियोस यहाँ पर बनाता हूँ जो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होते हैं, विदाउट हर्टिंग एनीवन सेंटीमेंट्स और किसी के इमोशंस के ऊपर यहाँ पर मैं आहत नहीं पहुँचाता। तो दोस्तों, मैं ज़रूर आपकी उम्मीदों पर हमेशा खरा उतरूंगा, ये मेरा वादा रहेगा और सच के साथ। तो अगर आपको वाकई मेरा वीडियो अच्छा लगे, वीडियो के अंत में यहाँ पर ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और comment सेक्शन में अपना ओपिनियन रखना ना भूले इस वीडियो के बारे में। दोस्तों, आपको बता दें कि हमेशा मैंने कल भी यहाँ पर एक वीडियो बनाया था सुमित महल से जुड़ा, जिसमें आपकी कुछ क्वेरीज भी आई थी, आप में से कुछ लोगों की, वो मैंने यहाँ पर सुमित महल से पूछी भी दी है। दरअसल क्वेरी ये थी कि भाई अगर सुमित महल और यहाँ पर नेहा आशीष तिवारी का रिश्ता टूट चुका है, जो कि कल दीदी के लाइव में यहाँ पर अनाउंसमेंट किया गया था, तो उसके बाद सुमित महल ने अपने अकाउंट में से यहाँ पे वीडियोस एंगेजमेंट के डिलीट क्यों नहीं की? ये <clears throat> वाकई ही ऐसा लगता है कि अगर आप नॉर्मल तौर पर भी देखेंगे ना कि भाई अगर हमारी किसके साथ रिलेशन टूट गई या किसको हमने फॉलो कर दिया, अनफॉलो कर दिया, तो उसके बाद हम लोग उसकी कोई भी बिलोंगिंग्स या कोई भी पर्सनल चीज़ें हम लोग अपने पास नहीं रखते हैं। तो लोगों को यहाँ पर तौज्जुब ये हो रहा है कि भाई आखिर क्यों ना तो नेहा ने और ना ही सुमित महल ने, तो ये मैंने क्वेश्चन यहाँ पर रेज किया हुआ है, ज़रूर उनका जवाब आएगा इस पर, तो ये चीज़ पर मैं यहाँ पर रोशनी डालूंगा। साथ ही आपको बता दूं कि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस आए हैं और बहुत सारी अपडेट भी आई है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन आई है जो अब मैं आपको देने जा रहा हूं। दोस्तों, इससे पहले कि मैं इसको सारी अपडेट दूं, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिले। और एक चीज़ और, जो भी रिएक्शन मैं देता हूं, कभी भी किसी इंसान को हर्ट करने का मेरा कोई इंटेंशन नहीं है। अगर फिर भी कोई इंसान को मेरी बात अगर बुरी लगी है तो मैं आपसे हाथ जोड़कर माफ़ी मांगता हूं। मैं कतई भी किसी का दिल दुखाना नहीं चाहता, क्योंकि किसी इंसान का दिल दुखाना मतलब यहाँ पर भगवान का दिल दुखाना। तो दोस्तों, यही आपसे रिक्वेस्ट है। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दरअसल आपको बता दें, जिस तरह से नेहा दीदी ने लाइव आकर यहाँ पर जो सगाई तोड़ने की अनाउंसमेंट की है, उससे बहुत सारे लोगों का दिल टूट चुका है। क्योंकि ये रिश्ता ख़त्म करना मतलब सिर्फ यहाँ पे एक होने वाले हस्बैंड वाइफ का रिश्ता ख़त्म नहीं हो रहा था, यहाँ पर एक बच्ची के सर से बाप का साया यहाँ पर उठ रहा था। दोस्तों, यहाँ पर ये जो भी चीज़ें हुई हैं वो किसकी वजह से हुई हैं हम सब जानते हैं, लेकिन क्या उसकी इंटेंशन जो थी वो यहाँ पर पर्पसफुली उन्होंने की थी, जानबूझकर की थी यहाँ पर, वो भी एक सोचने वाली बात है। दरअसल आपको बता दें कि ऐसी खबरें आई हैं कि बहुत सारे ऐसे शुभ चिंतक हैं दीदी के शुभ चिंतक हैं, क्योंकि यहाँ पे दोनों तरफ से ही यहाँ पर ब- समझाया जा रहा है, दोनों तरफ से यहाँ पर काउंसलिंग हो रही, एक तरफ से नहीं, क्योंकि दोनों ही मेंटल ट्रॉमा में है। आप जान लीजिए, क्योंकि यहाँ पर अगर दो लोगों के बीच में झगड़ा होता है ना, तो यहाँ पर दोनों को ही समझाया जाता है, क्योंकि एक तरफ से अगर आग लगी हुई है और दूसरी तरफ से भी आग लगी हुई है तो आग नहीं बुझती, एक तरफ से तो आग बुझानी पड़ेगी कहीं ना कहीं। देखो, हम भी चाहते हैं कि social media पर ये जो इतना ज़रा बवाल मचा हुआ है, जो इतना ज़्यादा मेस है, वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाए। और ऐसा हमें लग रहा है, कुछ संकेत मिल रहे हैं कि भाई ये कंट्रोवर्सी कहीं ना कहीं ख़त्म हो रही है, क्योंकि अगर इस झगड़े को सुलझाना है तो इसके अंदर हमको एक मीडिएटर चाहिए। आप भी जानते हैं, अगर दो लोगों के बीच में फाइट होती है तो अगर एक इंसान सुलझा हुआ इंसान है तो ज़रूर इस चीज़ को यहाँ पर वो पानी डालता है और इसको यहाँ पर कूल डाउन करता है। तो वैसे ही कुछ मीडिएटर्स यहाँ पे सामने आई हैं और मैं ऐसे लोगों की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ जो चीज़ों को और या दो इंसानों को जोड़ते हैं, यहाँ पर तोड़ते नहीं हैं। उन लोगों की मेरे दिल में यहाँ पर बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है। देखो, कल दोनों की यहाँ पर काउंसलिंग हुई थी, चार चार छः छः घंटे यहाँ पर दीदी को भी और यहाँ पर सचिन को भी समझाया गया। और आपने कल देखा था कि कल सचिन भाई भी यहाँ पर लाइव आया था। मैं कहता हूँ कि भाई गलती दोनों की है, दोनों की इक्वल गलती है। सचिन भाई को भी यहाँ पर ये मैटर social media पर उछालना नहीं चाहिए था। उनके शुभचिंतकों ने उन्हें कहा भी था कि भाई ये चीज़ें मत लाओ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं सचिन भाई के दिल में भी बदले की भावना थी, उनके दिल में यहाँ पर बदला लेने की भावना थी, उन्हें यहाँ पर जलन थी कि भाई उस इंसान ने उन्हें कैसे ठुकरा दिया जो इंसान से वो भी बेहद प्यार करते थे और वो इंसान भी सचिन से बेहद प्यार करती थी। आखिर क्यों ठुकराया उसने? इतने टाइम का रिलेशन यहाँ पर क्यों खराब हुआ? भले ही सचिन भाई ने ये नहीं सोचा कि भाई मैं किसकी लॉयल्टी यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, डिस्ट्रॉय कर रहा हूँ। लॉयल्टी थी ना अपनी वाइफ की तरफ, क्यों यहाँ पर ये रिश्ता उन्होंने जनरेट किया, क्यों इस्टेब्लिश किया ये रिश्ता, जबकि यहाँ पर आपने कस्में खाई थी शादी के टाइम पे कि हम एक दूसरे का साथ निभाएंगे, तो कैसे भूल गए आप? अरे और तो और यहाँ पर जब दीदी की एंगेजमेंट हो गई फिर ये रिश्ता कायम क्यों रखा? चलो दीदी ने अगर समझो आपको बुलाया भी, ये रिश्ता कायम रखने के लिए आपको मजबूर किया, लेकिन आप तो सोच, आप तो सुलझे हुए इंसान हैं, आप तो एक अध्यापक हैं, आप तो एक टीचर हैं, आप तो यहाँ पर बच्चों को गाइडेंस देते हैं, उन्हें प्रीचिंग्स देते हैं अच्छा इंसान बनने की, तो आपने ये गलती क्यों की?
चलो दीदी का पहला जो हो गया सो हो गया, लेकिन यहाँ पे एक रिश्ता बनने के बाद, मतलब दीदी और सुमित का एक रिश्ता जब बनने के बाद, मतलब एंगेजमेंट हो गई तो आधी वाइफ तो हो ही गई ना, हो ही गई ना। तो उस, उसके बाद आपने ये फिर से ये रिश्ता कायम क्यों किया? ये पाप है, ये पाप है। वहां पर एक इंसान से वो कमिटमेंट कर चुकी है, फिर दूसरे इंसान के साथ वही कंट्रोवर्सी में, वही रिलेशनशिप में, वही अफेयर में फिर से यहाँ पर बंद रही है। ये ये बहुत ही ज़्यादा गलत बात है। हम इस चीज़ के सख्त यहाँ पर खिलाफ है। लेकिन वो कहते हैं कि भाई देर आए दुरुस्त आए। अब ये सारी चीज़ों पर हमें यहाँ पर वो कहते हैं ना मट्टी डाल देनी चाहिए, इसे दफन कर देना चाहिए, क्योंकि जो गड़े मुर्दे उखाड़ कर सारी चीज़ों को कुरेता जाए, इससे अच्छा ये है कि भाई उस पर मलहम लगा दो, उसके ऊपर यहाँ पर मलहम लगा दो, क्योंकि वो, वो कहते हैं ना कि भाई ना, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। ऐसी चीज़ों को खोदो ही मत जिससे यहाँ पर रिलेशनशिप ख़राब होती हो। तो मेरा यहाँ पर यही ओपिनियन है और बहुत सारे ऐसे इंफॉर्मेशन आई है कि भाई कुछ जो शिव चिंतक हैं, जो यहाँ पर सपोर्ट में हैं, भले दीदी के हो या फिर सचिन के हो, दोनों को एक साथ लाया जाएगा। लाना मतलब यहाँ पर ये नहीं कि भाई फिजिकल इंटरेक्शन ही हो, फिजिकल इंटरेक्शन ना भी हो, आजकल यहाँ पर मॉडर्न टेक्नोलॉजी ऐसी है कि भाई आमने सामने बैठकर डिजिटल के थ्रू भी यहाँ पर हम एक दूसरे से बातचीत कर सकते हैं, भले वो व्हाट्सअप कॉल हो, कॉलिंग हो। एटलीस्ट मैं कहता हूँ कि यार इन इन दोनों का यहाँ पर समझौता होना चाहिए किसी भी कीमत पर, क्योंकि इसके बाद हम ये नहीं चाहते कि भाई किसी की भी इज्जत उछले, भले वो दीदी हो या फिर सचिन भाई हो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर एक इंसान का सामने आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो इंसान दोनों को समझाए कि भाई अब जो हो चुका सो हो चुका। ना दीदी बोले कि भाई मेरी इज्जत चलेगी वापस कैसे आएगी, ना तो सचिन बोले कि भाई उसने भी मेरे साथ ऐसा किया था। देखो, इल्ज़ाम लगाने से फिर से वही चीज़ें बाहर आएंगी, फिर से कड़वाहट आएगी यहाँ पर। तो हमें यहाँ पर कड़वाहट वापस नहीं लानी है, क्योंकि हम किसी की भी बर्बादी social media पर नहीं चाहते। हम आबादी के फेवर में हैं, बर्बादी के फेवर में नहीं है। तो हमारी तो यही सोच है। दोस्तों, आपको मेरी बातें से कितना सहमत है हमें यहाँ पर comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you.